सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DAV PG College Dehradun का, जिनका मेरिट में नाम आ चुका है, फर्स्ट मेरिट में जिनका नाम आ गया है, उनको जो एडमिशन्स कराने वो जा रहे हैं, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशंस के लिए आप जा रहे हैं तो इसमें जो है आपको कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट्स कॉलेज लेके जाने हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं लेंगे तो आप कॉलेज जा रहे हैं तो आपका एडमिशन्स उस दिन जो है आप डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट होंगे तो आपका जो है वेरिफिकेशंस नहीं हो पाएगा, तो इसलिए आपको दोबारा कॉलेज वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है अगर आप जा रहे हैं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं, यहाँ पे पूरी मैं यहाँ पे वीडियो उस पर बताने वाला हूँ, ठीक है। कि जनरली जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो एडमिशन के टाइम पे लगते ही वही डॉक्यूमेंट्स है, फिर भी एक बार आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये आपको सबसे पहले तो यहाँ पे जो है प्रिंट आउट जो है ऑनलाइन मेरिट फॉर्म का आपको एक तो ये ले जाना है। ये आप कहाँ से लेंगे तो आपको कॉलेज की साइट पे जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था, मेरिट फॉर्म फिल किया था, तो वहाँ से आप जो फॉर्म फिल किया उसका आपको प्रिंट आउट निकाल के ले जाना है, ठीक है। तो उसकी दो कॉपी आप ले जा लेना, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे हो सकता है वो दो कॉपी आपको मांग लें, तो दो कॉपी आप लेके चले जाना, क्योंकि फिर वहाँ पे क्योंकि आपका प्रिंट आउट अगर आप कॉलेज के पास में प्रिंट आउट निकालेंगे तो काफ़ी भीड़ होने की वजह से आपको वो टाइम लग सकता है प्रिंट आउट निकालने के लिए, तो इसलिए ये बेटर रहेगा कि आप पहले से ही जो है अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करके जाएं। दूसरा यहाँ पे देखिए जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, सारे ओरिजिनल तो आपको ले जाने हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल तो ले जाने हैं, साथ में उनका एक सेट आप फोटो कॉपीज़ बना के भी ले जाना, ठीक है, उनका पूरा एक सेट फोटो कॉपी बना के भी आपको ले जाना है, ठीक है। तो फोटोकॉपी जो आप बनाए के ले जाएंगे वो आपके वहाँ पे सबमिट होंगे और बाकी ओरिजिनल जो है आपके चेक होंगे वहाँ पे, ठीक है। तो फोटोकॉपी जो आप ले जाएंगे उसको सेल्फ अटेस्टेड कर देना है, ठीक है। सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड कर लेने हैं और एक प्रॉपर तरीके से आप उसको जो है एक जो है उसका सेट बना के आपको ले जाने हैं। उसमें आपके जैसे टेंथ के मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ के मार्कशीट सर्टिफिकेट, ये सारे आपके लगने हैं। उसके बाद जो ग्रेजुएशन के जो है मार्कशीट ऑल सेमेस्टर्स के, सभी सेमेस्टर्स के आपको ले जाने हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आप अगर आपके पास में ईयर वाइज है, ठीक है, ईयर वाइज अगर आपके पास में जैसे उसमें जो रिजल्ट आता है, अगर आप जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पास आउट जितने भी स्टूडेंट्स होंगे तो एच एन बी का जो रिजल्ट आता है उसमें जैसे first year, second year, third year semester wise तो आता ही है। उसमें आपका फर्स्ट ईयर में आपका जैसे फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर की एक मार्कशीट आ जाती है, सेकंड में जो है सेकंड ईयर में जो है थर्ड एंड फोर्थ की, और लास्ट ईयर में फिफ्थ एंड सिक्स्थ की, तो तीन आपके वो, तो वो भी आप ले जा सकते हैं उसकी फ़ोटो कॉपीज, और वो आपको साथ में। अगर आपके पास में मार्कशीट आपकी नहीं आई है फाइनल की, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप जो भी आपके पास में फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की अगर मार्कशीट है, बाकी अगर लास्ट ईयर की नहीं है तो आप उसका साइड से आप उसका सेमेस्टर का जो रिजल्ट निकलता है वो आपको ले जा लेना है, ठीक है।
तो ये आपको रखना है, ठीक है। और यहाँ पे बाकी जो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट आपके जो भी हैं वो आपको यहाँ पे ले जाने हैं, चाहे भी आपका जो भी आपका रिजर्वेशन सर्टिफिकेट है। उसके अलावा यहाँ पे जो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट, ये तो आपके ओरिजिनल जाने हैं, ठीक है। तो अब ये उनके लिए है, T C and C C original उनके लिए है, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने कि जो है आ, जो ग्रेजुएशन किया है from any college other than DAV PG college Dehradun, ठीक है। तो जिनका D DAV PG college Dehradun से B B A B S C B com नहीं है तो उनको यहाँ पे टी सी और सी सी ले जाने हैं। बाकी जिनका जिन्होंने जो है DAV PG college से ही जो है ग्रेजुएशन किया है तो उनके लिए यहाँ पे टी सी और सी सी कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास में है तो ठीक है, नहीं भी है तो आपका चलेगा, ठीक है, क्योंकि आप उसी कॉलेज से पास आउट हैं तो यहाँ पे आपका टीसी और सीसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप जो है दूसरे कॉलेज से हैं तो तब आपको टीसी और सीसी यहाँ पे आपको ले जाने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है कि अगर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और करेक्टर सर्टिफिकेट स्टूडेंट्स अरेंज नहीं कर पा रहा है तब वो वहाँ पे अंडरटेकिंग का भी फॉर्म दे रखा है, उसको यहाँ पे फिल कर सकता है। तो उसको भी मैं बता दूंगा अंडरटेकिंग का फॉर्म आप कहाँ से और कैसे उसको फिल करना है, ठीक है। तो अगर आपके पास में यानी अभी टीसी और सीसी नहीं है तो तब आप यहाँ पे अंडरटेकिंग का फॉर्म भर सकते हैं। उसमें आपको एक टाइम दे देंगे कि भाई इतने टाइम में आप टीसी और सीसी सबमिट कर देंगे। आधार कार्ड आपका लगेगा, ठीक है, और एक एंटी रैगिंग का, तो ये भी मैं आपको बता दूंगा एंटी रैगिंग का सर्टिफिकेट किस तरीके से आपको इसको डाउनलोड करना और कहाँ से इसको फिल करना है, कैसे फिल आपको करना है। ये तो आपका रहेगा, बाकी आपको फिजिकली वहाँ पे प्रेजेंट होना है। और एक चीज़ और है इसमें, आ, आपको मार्क्स लिस्ट निकालनी है, ठीक है। मार्क्स लिस्ट हर प्रत्येक सेमेस्टर की मार्क्स लिस्ट ये आपको यूनिवर्सिटी की साइट से निकालनी है, ठीक है। तो ये मिस मत करना क्योंकि ये आपका सबसे, क्योंकि जब आपके डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे वेरीफाइड होंगे तो आपने मार्क्स किस तरीके से डाले वहाँ पे पूरे वो वेरीफाइड होते हैं। तो वो मार्क्स लिस्ट आप यूनिवर्सिटी की साइट से निकाल देना है। अभी मैं वो भी बता दूंगा मार्क्स लिस्ट कौन से मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ। ये तो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। तो ये है आपका एंटी रैगिंग का, तो इसका जो है लिंक मैं दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। हालांकि आप इसे कॉलेज की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस लिए हैं। यहाँ पे आपको देखिए, आपको घर से फिल करके जाना है। यहाँ पे आपके पेरेंट के सिग्नेचर होने हैं, यहाँ पे आपके सिग्नेचर होने हैं, यहाँ पे आपका पेरेंट्स का नाम, एड्रेस और डेट आएगा। यहाँ पे सिग्नेचर होंगे स्टूडेंट्स का नाम, आइडेंटिटी कार्ड नंबर और डेट। आइडेंटिटी कार्ड नंबर में आप आधार कार्ड नंबर या जो भी आप डाल सकते हैं। नेशनल जो आपका आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, जैसे PAN card, Aadhaar card, passport, तो वो आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है।
ये आपको घर से भर के जाना है। यहाँ पे आपका एक सेल्फ अटेस्टेड पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ यहाँ पे लगाना है, ये कंपलसरी कर दिया है इस बार से। पुलिस वेरिफिकेशन सभी के लिए है, चाहे आप दूसरे स्टेट से हैं या इस स्टेट के हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, यहाँ पे आपके पिताजी का नाम, माताजी का नाम आ जाएगा, यहाँ पे आपका एड्रेस आ जाएगा, यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस आ जाएगा और यहाँ पे आपने किस कोर्स में आपने एडमिशन लिया, जैसे आपने अगर एम कॉम में लिया तो यहाँ पे आप एम कॉम फर्स्ट सेमेस्टर डाल देंगे। आगे जो सब्जेक्ट लिया, जिस सब्जेक्ट में आपने लिया, जैसे एम कॉम, जैसे आपने लिया एम ए इंग्लिश में ले लिया, ठीक है, एम कॉम में ले लिया, या आपने जो है एम ए साइकोलॉजी, जिसमें भी आपने एडमिशन लिया, यहाँ पे उसका नाम आ जाएगा। यहाँ पे आपके माता पिता के सिग्नेचर आ जाएंगे, नाम आ जाएगा, दिनांक, यहाँ पे आपके सिग्नेचर, नाम और दिनांक, ठीक है। तो ये फॉर्म आपको घर से ही फिल करके जाना है, बाद में आपको वहाँ पे ये फिल करेंगे तो वहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आपके पेरेंट के सिग्नेचर होने हैं, तो ये अगर आप घर से ही फिल करके जाएंगे तो आपका जो है डॉक्यूमेंट, जो एडमिशन्स होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशंस होगा, एक दिन में ही यहाँ पे हो जाएगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं अंडरटेकिंग टीसी और सीसी के लिए जो यहाँ पे आपका रहेगा वो किस तरीके से आपको भरना है। तो ये है जिनके पास में टीसी और सीसी अगर एडमिशन्स के टाइम पे आपके पास में नहीं है तो आपको इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है और इस फॉर्म को भर के आपको ले जाना है। तो यहाँ पे देखिए आपका नाम आना है, आपके पिताजी का नाम या डॉटर ऑफ श्री, जिसके भी यहाँ पे आपका पेरेंट्स का नाम आना है, यहाँ पे एड्रेस आ जाएगा। यहाँ पे क्या करना है guys, B A B S C B com लिखा है तो इसको क्या कर लेना, जिस कोर्स में आप इसको काट देना और जिस कोर्स में आप एडमिशन्स ले रहे हैं, जैसे आपने एम ए में लिया तो यहाँ पे आप एम ए लिख देना, ठीक है, एम ए, बाकी first semester at DAV PG College Dehradun ये सेम रहेगा, तो यहाँ पे इसको काट के आप एम ए कर देना, ठीक है। और बाकी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका सिग्नेचर और नाम आ जाएगा और यहाँ पे जो आपने एप्लीकेशन नंबर और मोबाइल नंबर, तो एप्लीकेशन नंबर का मतलब जो आपने ऑनलाइन मेरिट फॉर्म भरा था उसमें जो एप्लीकेशन नंबर है वो वाला नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे अपना डाल देना है। तो ये आपका रहेगा undertaking for the submission of TC and CC transfer certificate and character certificate. इसको ईयर से आप इसको जो ईयर है इसको आप इसको 2022-23 कर लेना, ठीक है, क्योंकि इन्होंने अभी यहाँ पे जो है दिया नहीं है 2022-23 का, तो इस जो यहाँ पे 2020 और 21 लिखा हुआ है इसको आप यहाँ पे काट के 2022 और 23 कर देना, ठीक है, या इस यहीं पे आप 2022-23 इसको कर सकते हैं। ये है आपका undertaking for the submission of caste certificate कि भाई अगर आपके पास में एडमिशन के टाइम पे कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो ये भी आपको भर देना है। तो सेम है, इसमें भी वैसे ही भरना है। यहाँ पे आपका जो है रजिस्ट्रेशन नंबर यानी एप्लीकेशन नंबर और यहाँ पे डेट आ जाएगी, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। और यहाँ पे जो है आपका नाम, signature, application number, mobile number, ठीक है।
तो ये भी आपको अगर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो ये आप फॉर्म यहाँ से फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है डॉक्यूमेंट्स है आपका जो है जो डाउनलोड करना है आपको, प्रिंट आउट निकालना है। एक तो undertaking for T C N C C के लिए है, एंटी रैगिंग का है, और ये जो है अंडरटेकिंग फॉर कास्ट सर्टिफिकेट है। तो देखिए जो मैं आपको बता रहा था मेरिट फॉर्म का, तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये प्रिंट एप्लीकेशन, तो ये इसका आप प्रिंट आउट आपको निकालना है। तो ये आपने जो ऑनलाइन फॉर्म मेरिट फॉर्म भरा है इसका आपको प्रिंट आउट निकाल देना है, ठीक है। तो अब एप्लीकेशन नंबर आपका ये रहेगा, ठीक है, एप्लीकेशन नंबर ये वाला आपका रहेगा। तो जहाँ पे भी आपका एप्लीकेशन नंबर मांगा हुआ है आपको ये एप्लीकेशन नंबर फिल कर देना है। मोबाइल नंबर गाइज आपको सेम डालना है जो आपने ऑनलाइन मेरिट फॉर्म में भरा हुआ था। अदर में अदर यहाँ पे कोई दूसरा मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे नहीं डालना है, ठीक है। तो जो मार्क्स लिस्ट वाला आ, मैंने बताया फ़िलहाल, क्योंकि यूनिवर्सिटी की साइट यहाँ पे चल नहीं रही है, तो यहाँ पे जब भी यूनिवर्सिटी की साइट चलेगी मैं आपको बता दूंगा कौन से मार्क्स लिस्ट, मार्क्स लिस्ट जो है आपने निकाल के ले जाने हैं, प्रिंट आउट को निकाल के ले जाने हैं, ठीक है। तो जब भी यूनिवर्सिटी की साइट चलेगी मैं आपको बता दूंगा, उसके बिना, क्योंकि वहाँ पे ये जो है मांगते हैं आप लोगों से मार्क्स लिस्ट पूरी जो है कि आपके जो है टोटल जो है मार्क्स जो है कितने कितने बने हैं, तो एक्सटर्नल इंटरनल के, तो इसलिए वो यहाँ पे आपको ले जाना बहुत ही ज़रूरी है। तो बाकी ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। बाकी अदर कोई इश्यू आपका हो या कोई अदर क्वारी हो आपके तो आप जो है पूछ सकते हैं, कमेंट कर लेना या इंस्टाग्राम पे आप मैसेज कर लेना, ठीक है। तो ये है इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ले जाने हैं और जब आप एडमिशन्स करवाने जा रहे हैं कॉलेज में, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आपको जाने हैं। इसके साथ में एक और चीज़ है कि आपको पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आप इसको मिस मत कर देना, क्योंकि पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आपको पता है वो तो आपको रखनी ही रखनी होती है। तो कभी भी आपसे मांग सकते हैं पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो, तो वहाँ पे आपको एटलीस्ट चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो तो आपको रखनी ही रखनी है साथ में, ठीक है। तो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो भी आपको ले जानी है। बाकी भाई आपकी जो है पर्सनल जो चीज़ें हैं जैसे पेन हो गया और आपका जो भी है पेन वगैरह आपको ले जानी है, क्योंकि वहाँ पे आपसे एंट्री वगैरह भी करवाएंगे। तो ये सब कुछ आपको लेके जाना है ताकि आप जो है आपका जो एडमिशन है एक ही दिन में कंप्लीट हो जाए, या डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन हो एक दिन में ही आपका कंप्लीट हो जाए। तो पूरी तैयारी के साथ आपको जाना है, ठीक है।